पेट विकार का मानसी कनेक्शन है इसके बारे में मैंने मेरे विडियो में काफी बार बोला हुआ है कि पेट विकार का मानसी कनेक्शन क्या होता है आज मैं आपको आताने वाला हूँ कुछ केस स्टेडिस जिसमें एक दम क्लियरली शावित होता है कि पेट विकार का मानसी कनेक्शन है तो आए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दिपक केड़कर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मों तथा विसन मुक्दी तग्य हूं महराष्ट में अकॉला मुंबई पुने नागपूर यहां हमारे होस्पिटल्स है जहां मनोविकार तथा विसनी सब्सक्राइब है और वह एक ट्पिकल पेट विकार लेके आया कि वह उसकी ट्यूशन रहती तो उसको कुछ नहीं होता अच्छे से वह बैट था है ट्यूशन में पढ़ाई करता है सरे अच्छा कुछ होता है बारा बजे लेका करीब करीभ़ स्काइब कर डाड़ नहीं हुआ्ज चाना पड़ता और उसको लाता है ऑप पर अजसे और थे अधाने यह जाता है शुव एदाएं पर वहाあります करने के बाद में लेटर इंशन होती नहीं है। फिर वापस आता है। इसका जो कारण है वह क्लिएर कड़ कारण है की रिップर Somebody कमें है। कुछ चल रहा है। उसके दिमाग जैंत शकल सारे बीचाल रहें दूशन निमाग चलने के साथ में चलने से उसको ये प्रॉब्लिम आते जा रहा है दूसरा एक लड़का भी आया सा था उसका उलटा था उसका यह था कि घर में जब रहता है तो कोई टेंशन नहीं है गर में अच्छा वाता हो रहने कुछ प्रॉब्लम नहीं है जैसे ही वो ट्यूशन में जाता है और ट्यूशन जाने के बाद में वहां उसको बार-बार-बार-बार फिलिक होदी के भी लाइटिन लग गए और उसको फिर बीच-बीच में जाना पड़ता है फिर टीचर उसको डाक्ते है और फिर उसको अकवड भी होता है अच्छा भी दिखता नहीं है कि बार-बार मतलब कैसा कितने बार जाएंगा यह ट्यूशन के बीच में पर कॉंसेंट्रेशन भी नहीं होता पड़ाई में और आपनरन वां और भी पूर से उसको पूला जाने का है तो कमजे कम लगते बारा घंटे अब बारा घंडे कеся है कि और भी बीच मेंके बारबार बार चलने के पहले जाएंगा और उसको बस में बार-बार सैंसीचन आएंगा जिसको इन लगें या लेटिन लग गई व iमाग ने बने उसका बार-बार डर लग रहा है और फिर उसको निद भी ने आती पुरा बस में रेचलेस कर रहा है पुछ बूलिया खाते रहता है प्र कहां रुकेंगे बस वहाँ देखता है कि कहीं बस स्टॉर्फ हो जाएंगे उस जाका जा का दो फिर बस्रों में झालता है सिर्फ ट्रेंल में जाता है क्यूंकि फिर लेटरिम इए को नहीं होता है जो पेड़कर है या बार-बार टेंचन दिमागे आने से फिर यह ऐसे बार-बार ट्वाइलेट जाना या उसकी विचार आना तो उसको टेंशन की वज़े से हो सकता है या फिर उसको अप्सेशन जो है कि बार-बार विचार आना और एक्चुली लगने का नहीं है कि विचार आते शिरुह तो वो जो विचार आते तो एक तो इसको आप्सेशन हो सकता है या faster उसको इरि़िटेबल बावल जो है कि डivas कि टेंशन आने से एक बार Newford में कंडीशिनिंग बैठ गया एक बार कंडीशिन ठीशन और और लेट्रिन आना या वो situation लेट्रिन नहीं आना और उसके वज़े से यह होता है उसके लिए behavior therapy है psychotherapy है हम hypnotherapy करते है hypnosis करते है कुछ medicines भी देते हैं कि जिसके वज़े से टेंशन कम हो जाएगा और उसके वज़े से वह अच्छा हो सकता है उसको यह पता चलता है कि नहीं यह में को बार बार विचार आ रहे हैं सिर्फ विचार है चुली ते लगती नहीं पचीस बार लेट्रिन एक्चुली जब जाता है समझे बस रोके तो कोई मतलब ट्वाइले तो यह सिर्फ विचार है जब उसको प्रेजेंट कर देते कि यह इंटरनल अंदर अंतरमन में सबकॉंशस मैंड में यह विचार आते रहते हैं यह आटोमेटिक विचार है एक्चली वह एक्शन में होंगा नहीं, एक्चली आपने देखा है जाके बार बार, एक्चली एक्टरिन तो खुती नहीं है, उसको जब प्रेजेंट करेंगे, विचार है उसको ऐसा अग्णॉलेज करो, और जब आप आपकी विचारों को देखेंगे, आपकी विचारों को आप अबज़र करेंगे, कि यह अंकंट्रोल विचार है, वो मेरे कंट्रोल में नहीं है, वो बार बार आते रहते हैं, उसको मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, यह विचारों के तो पे उसको बाजी में रखते है, तो वो लड़का अच्छा होता है, इस तरह से मैंने सब को कॉं अगलपन थोड़ी हो गया, मैं कि पागलों के दॉक्टर के पास में थोड़ी हो, ऐसा लोग बोलते है, और बाकी दॉक्टर भी हमारे तरफ रेफर करते नहीं है, तो यह लोगों में इसकी जानकारी होना जरूरी है, कि कोई भी सीचुएशन में, यदि आपको लेटरिन ल हो सकती है, वो अप्सेशन हो सकता है, फो वीया हो सकता है, वो इडि वावं, ड्यू टेंशन हो सकता है, व अलग अलग बीमारी है और इसका ИДलाच, पाइरी सायकोष्टरेपी, मेडिशिन से हो सकता है, आपके प्रिजित ऐसे काफी सारे लोग होँए, उनको वीडियो for all और सबके लिए मानसीक स्वास्तिया और वैसनुक्त भारत उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरू सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो और लोगों लोगों में जाए जाए था फैल आफ सो थैंक यू फॉर हुआ हुआ हुआ